Hello friends, welcome back to my channel Total Physical Education. आज के video में MPEd first sem, second sem, third sem और फोर्थ सेम, इन चारों सेमेस्टर के सिलेबस के बारे में डिटेल में जानकारी लेने वाले हैं। इसलिए दोस्तों जानकारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। और जो छात्र इस चैनल पर नए आए हैं उन सभी छात्रों को मेरा निवेदन है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सबसे पहले बात करते हैं MPEd फर्स्ट सेमेस्टर के सिलेबस के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं पार्ट ए थियोरेटिकल कोर्स और पार्ट बी प्रैक्टिकल कोर्स। ठीक है, MPEd फर्स्ट सेमेस्टर में सिलेबस दो भागों में डिवाइड होता है, पार्ट ए थियोरेटिकल कोर्स और part B practical course. Theory में टोटल चार सब्जेक्ट्स होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल चार सब्जेक्ट्स होते हैं, जिसमें 400 नंबर्स के चार सब्जेक्ट होते हैं। तीन सब्जेक्ट्स यहाँ पे कंपलसरी होते हैं और एक सब्जेक्ट यहाँ पे इलेक्टिव होता है थियरी के लिए। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे इलेक्टिव सब्जेक्ट स्क्रीन पर आपके सामने प्रस्तुत है, test measurement and evaluation in physical education और स्पोर्ट्स टेक्नोलॉजी। इसमें से कोई भी एक सब्जेक्ट ऑफ चॉइस कर सकते हैं आपकी इच्छा से। इस प्रकार से कुल मिलाकर 400 नंबर का MPEd फर्स्ट सेमेस्टर में थियरी का टॉपिक होता है। बात करते हैं प्रैक्टिकल कोर्स के बारे में। प्रैक्टिकल पार्ट आपको यहाँ पे स्क्रीन पर शो हो रहा है। प्रैक्टिकल कोर्स, प्रैक्टिकल कोर्स भी कुल मिलाकर 100 नंबर का MPEd फर्स्ट सेमेस्टर के अंतर्गत होता है। <clears throat> स्क्रीन पर आप देख सकते हैं दोस्तों, कुल मिलाकर 100 नंबर का प्रैक्टिकल कोर्स होता है। मीन्स 400 थियोरेटिकल और 400 प्रैक्टिकल, इस प्रकार से 800 नंबर का ये आपका BPEd, sorry MPEd first sem का सिलेबस होता है, थियोरेटिकल कोर्स और प्रैक्टिकल कोर्स मिलाकर, जिसमें से 560, 560 नंबर्स ये एक्सटर्नल होते हैं और 240 मीन्स 240 ये नंबर इंटरनल होते हैं। तो इस प्रकार से MPEd फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस होता है 800 नंबर्स के लिए। अब बात करते हैं MPEd सेकेंड सेमेस्टर के सिलेबस के बारे में। यहाँ पे भी आपके सामने स्क्रीन पर पूरा इंफॉर्मेशन प्रस्तुत है दोस्तों। कुल मिलाकर 400 नंबर का यहाँ पे MPEd first semester second semester में थियोरेटिकल पार्ट होता है, जिसमें से तीन सब्जेक्ट्स यहाँ पे कंपलसरी होते हैं और एक सब्जेक्ट यहाँ पे इलेक्टिव होता है, अर्थात आपकी चॉइस होती है, जिसमें से sports journalism and mass media, इसके लिए इस सब्जेक्ट को और सब्जेक्ट होता है sports management and curriculum design, designs in physical education. ये दो में से कोई भी एक सब्जेक्ट आप चॉइस कर सकते हैं। ऐसे कुल मिलाकर 400 नंबर का आपका प्रैक्टिकल पोर्शन होता है, थियोरेटिकल पोर्शन होता है एमपीएड सेकेंड सेमेस्टर के लिए। अब बात करते हैं part B practical course. Practical course का आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रैक्टिकल कोर्स आपको स्क्रीन पर यहाँ पे शो हो रहा है दोस्तों। प्रैक्टिकल कोर्स भी यहाँ पे दोस्तों कुल मिलाकर 400 नंबर का ये प्रैक्टिकल का टोटल पोर्शन यहाँ पे होता है। जिस प्रकार से फर्स्ट सेमेस्टर का 400 नंबर का 400 नंबर का थियोरेटिकल पार्ट होता है और 400 नंबर का प्रैक्टिकल पार्ट होता है, उसी प्रकार एमपीएड सेकेंड सेमेस्टर में भी सिलेबस के अंतर्गत 400 नंबर का थियोरेटिकल और 400 नंबर का प्रैक्टिकल पोर्शन होता है। कुल मिलाकर एमपीएड सेकेंड सेम 800 नंबर्स का होता है, जिसमें से 560 नंबर्स ये 560 नंबर्स एक्सटर्नल होते हैं और 240 नंबर्स इंटरनल होते हैं। ये एक्सटर्नल प्लस इंटरनल मिला के यहाँ पे 800 नंबर का एमपीएड सेकेंड सेमेस्टर का सिलेबस यहाँ पे रहता है एग्ज़ाम में। अब बात करते हैं दोस्तों थर्ड सेमेस्टर के बारे में। थर्ड सेमेस्टर का सिलेबस आपके सामने स्क्रीन पर प्रस्तुत है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे भी theoretical part, part A theoretical course, यहाँ पे भी सेम दोस्तों चार सब्जेक्ट्स थियरी के लिए होते हैं, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। यहाँ पे कुल मिलाकर चार सब्जेक्ट्स होते हैं थियरी के, जिसमें से तीन सब्जेक्ट्स कंपलसरी होते हैं, जिसमें scientific principles of sports training, sports medicine, health education and sports nutrition, और इलेक्टिव में होते हैं स्पोर्ट्स इंजीनियरिंग और इसे और होता है फिजिकल फिटनेस एंड वेलनेस। ये दो सब्जेक्ट्स में से कोई भी एक सब्जेक्ट आप चॉइस कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस होती है। इस प्रकार फोर हंड्रेड नम-, 400 नंबर का यहाँ पे थियोरेटिकल पार्ट होता है एमपीएड थर्ड सेम के लिए। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल पोर्शन के बारे में, प्रैक्टिकल कोर्स के बारे में। अब देखिए यहाँ पे प्रैक्टिकल का पार्ट बी होता है MPEd third semester 400 number का ये प्रैक्टिकल पार्ट होता है। स्क्रीन पर आपके सामने प्रस्तुत है। 400 नंबर का यहाँ पे प्रैक्टिकल पार्ट होता है और ऐसे कुल मिलाकर 800 नंबर का आपका एमपीएड थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम होता है, जिसमें से 560, 560 ये एक्सटर्नल नंबर्स होते हैं और 240, 240 ये नंबर होते हैं इंटरनल। एक्सटर्नल प्लस इंटरनल मिला के 800 नंबर का एमपीएड थर्ड सेमेस्टर का यहाँ पे सिलेबस होता है। अब बात करते हैं एमपीएड फोर्थ सेमेस्टर के बारे में। फोर्थ सेमेस्टर का सिलेबस किस प्रकार से डिज़ाइन किया गया है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। स्क्रीन पर आपके सामने प्रस्तुत है। यहाँ पे भी पार्ट ए और पार्ट बी ऐसे दो भागों में MPEd fourth semester, fourth semester का सिलेबस यहाँ पे डिवाइड किया गया है। यहाँ पे भी दोस्तों तीन कंपलसरी सब्जेक्ट्स होते हैं और दो, दो में से कोई भी एक इलेक्टिव मीन्स एक चॉइस, आपकी चॉइस का सब्जेक्ट होता है, जिसमें से डिजर्टेशन इसे और होता है education technology and physical education. दोस्तों मेरी राय यहाँ पे ये है, अगर आपको अच्छे परसेंटेज कवर करना है या फिर आपको नंबर्स अच्छे अगर लेना है तो आप इलेक्टिव में, स्पेशली फोर्थ सेमेस्टर में इलेक्टिव के पोर्शन में आप डिजर्टेशन ये टॉपिक चॉइस कीजिएगा। यहाँ पे आपको कोई भी एक सब्जेक्ट के ऊपर आपको रिसर्च करना होता है, यहाँ पे नंबर अच्छे आप प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे कुल मिलाकर 400 नंबर का यहाँ पे एमपीएड फोर्थ सेमेस्टर का सिलेबस होता है थियोरेटिकल पार्ट का। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल पार्ट के बारे में, पार्ट बी प्रैक्टिकल कोर्स। दोस्तों यहाँ पे प्रैक्टिकल कोर्स का सिलेबस भी यहाँ पे बाकी सेमेस्टर के जैसा ही होता है। 400 नंबर का, 400 नंबर का यहाँ पे प्रैक्टिकल पार्ट होता है फोर्थ, फोर्थ सेमेस्टर में। ऐसे कुल मिलाकर यहाँ पे दोस्तों 800 नंबर का एमपीएड फोर्थ सेमेस्टर का टोटल सिलेबस होता है, जिसमें से 560 नंबर्स ये होते हैं एक्सटर्नल और 240 नंबर्स ये होते हैं इंटरनल। अब दोस्तों ये चारों सेमेस्टर मिला के आपका जो कोर्स होता है, एक्चुअली एमपीएड का कोर्स ये दो साल का होता है, जिसमें चार सेमेस्टर्स आपके, अ, होते हैं और ये टोटल आपका मार्कशीट, मार्कशीट जो बन के आता है वहाँ पे जो नंबर्स आते हैं ये दो साल का टोटल होता है दोस्तों। दो साल का टोटल यहाँ पे रहता है तीन हज़ार दो सौ, three hundred, three thousand two hundred, three thousand two hundred number का ये आपका total MPEd, MPEd first and second year, अर्थात चारों सेमेस्टर का आपका ये टोटल कैलकुलेशन 3200 का होता है, 3200 नंबर्स का होता है, जिसमें से 2240 ये नंबर्स होते हैं एक्सटर्नल और 960, 960 ये नंबर होते हैं इंटरनल। ये इंटरनल और एक्सटर्नल ये दोनों नंबर्स मिला के आपका 3200 नंबर का आपका MPEd first first second first और सेकेंड ईयर, ये दोनों ईयर्स मिला के आपका चारों सेमेस्टर मिला के आपका 3200 नंबर्स का आपका ये MPEd का सिलेबस होता है। दोस्तों, Mped Course के चारों सेमेस्टर का सिलेबस पीडीएफ के रूप में अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सिलेबस की पीडीएफ की लिंक दे दी गई है, वहाँ से सिलेबस की पीडीएफ आप सरलता से प्राप्त कर सकते हैं।